नमस्कार, मैं संकेत और आप देख रहे हैं MNTV. चुनाव की घोषणा होते ही राजनीतिक दल जितना सक्रिय नहीं हुए हैं, उतने सक्रिय अपनी बातें राजनीतिक दलों से मनवाने के लिए और साथ में ही अपने मुद्दे चुनावी घोषणा पत्र में शामिल करवाने के लिए सामाजिक संगठन हुए हैं। उनमें सबसे ज्यादा सक्रिय अगर कौन सा मंच हुआ है तो वो है संविधान बचाओ संघर्ष समिति। जी हां, ये वही संविधान बचाओ संघर्ष समिति है जिसने पांच मार्च को भारत बंद किया था और जिसकी वजह से मोदी सरकार को तेरह Point Roster हटाकर दो सौ Point Roster फिर से लाना पड़ा। बता दें कि ये संविधान बचाओ संघर्ष समिति कोई फॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन नहीं है, बल्कि बहुजनों के कई हजार संगठनों के लिए बनाया गया एक कॉमन प्लेटफॉर्म है। संविधान बचाओ संघर्ष समिति ने कुल तेरह मुद्दों के लिए भारत बंद किया था, जिसमें से केवल एक मुद्दे पर सरकार ने अपनी भूमिका रखी है, बाकी बारह मुद्दों पर सरकार अभी भी चुप है। अब जब तेरह Point Roster को हटा दिया गया है, तब संविधान बचाओ संघर्ष समिति का रुख EVm और वीवीपीएटी मशीन की तरफ है, जिसके लिए उन्होंने एक नारा भी लगाया है, EVm पर बहुजन नजर। संविधान बचाओ संघर्ष समिति द्वारा दो April दो हज़ार उन्नीस को दिल्ली के रामलिला मैदान पर एक बड़ा कार्यक्रम लेकर Bahujan Agenda तय किया जाने वाला है और साथ में ही भविष्य के आंदोलन की भी घोषणा वहां से की जा सकती है। दो अप्रैल का ही दिन इस कार्यक्रम के लिए क्यों चुना गया, इसके पीछे के दो बड़े मायने संविधान बचाओ संघर्ष समिति ने हमें बताए। सबसे पहला है, दो April दो हज़ार अठारह को भारत बंद हुआ था और उस भारत बंद के दौरान पुलिस की गोलियों से बहुजन समाज के तेरह नौजवान शहीद हुए थे। ये दिन उनकी शहादत को याद करने के लिए है। और दूसरा, दो April दो हज़ार अठारह को ही मोदी सरकार को संसद में एट्रोसिटी एक्ट, जिसे आमतौर पर S C S T act कहा जाता है, उसे रिस्टोर करना पड़ा था। तो ये बहुजनों के लिए विजयी दिन भी है। ये दोनों दिन दिल्ली के रामलिला मैदान पर संविधान बचाओ संघर्ष समिति द्वारा दो अप्रैल को मनाए जाएंगे। इस कार्यक्रम में बहुजन समाज के कई सारे सामाजिक संगठन जैसे बामसेफ, भारत मुक्ति मोर्चा, भीम आर्मी, भारतीय विद्यार्थी मोर्चा, भीम सेना, ऐसे कई सारे संगठन शामिल होने वाले हैं। और साथ में ही पिछड़े वर्ग के राजनीतिक दलों को भी इस कार्यक्रम का न्योता, इस कार्यक्रम का आमंत्रण दिया जाने वाला है, ताकि बहुजन एजेंडे पर वे अपनी भूमिका स्पष्ट कर सके। ऐसी जानकारी सब संविधान बचाओ संघर्ष समिति द्वारा MNTV को दी गई है। अब तक के लिए बस इतना ही। आप देखते रहिए MNTV. धन्यवाद।
समाज की महत्वपूर्ण घटनाओं की जानकारी के लिए MNTV को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको हर महत्वपूर्ण जानकारी मिलती रहे।